नूजीले में इस समय में मुझूद हूँ और जहां पर ये हिंसा बढ़की थी उस शोबा यात्रा के अगर आप बात करें कि क्यों जल्दी मदद नहीं मिल पाई वो इसलिए दरसल में आपको वीजुल जो दिखाना चाता हूँ पीछे जो है वो मंदिर मुझूद है यहां पर पीछे मंदिर मुझूद है उसके पीछे पहाड़ी है दूसरी तरफ आपको यहां पर पहाड़ी दिखाई देगी और त कामज में आ रहा है जिस प्रकार की यहां की डेमोग्राफी है कि पूर्ण तरीके से सुन्योजी तरीके से साजिश थी इस साजिश को अंजाम दिया गया बहुत पहले से इसकी प्लैनिंग थी देख सकते हैं आप चपले आपको अभी भी नजर यहां पर आएंगी आपको जहां से हिंसा शुरू हुई वो यहीं से शुरू हुई क्योंकि यहां से डेर दो किलोमेटर की दूरी पर ही मंदिर है और जब शुबायातरा निकली और यहीं से जब जा रही थी तो यहीं पर निशाना बनाया गया पत्राव क्या गया गया और यह पहाडियों से यह जो ग कि अग्जा रहा होगा, और आगे भी आपकी जहां तक नज़र जाएगी, जहां जाएगी जहां आपको ब्लैक स्पॉर्ट्स जो है, वो नज़र आएगे वहाँ, आपको यह देखने को मिलेगा, कि इन गाडियों को जलाया गया आप देख सकते हैं यहां पर ये टूटे हुए शीशे पड़े हुए है बाकी चीजे जो है वो यहापर पड़ी हुए पीछे पेड़ भी काफी हद तक जो है वो जल गया है जब जलाया गया गाडियों को क्योंकि इतनी लप्टे जो है वो यहां से उठ रही थी आप देख सकते हैं अभी सीधे तोर पर वीजुल्स में जो है आपको यह नजर आएगा क्योंकि यह देखे काफी संक्राइड लाका और काफी जो है यह अलग सा इलाका पड़ जाता है वहाँ पर पहले से ही अगर नजर आएगा कि जल चुका है यह पेड और इसकी शाखाएं जो है इसके पत्ते जो है वो भी यहां पर जल चुके हैं और सीधे तोर पर अगर यह का जाएगी देखे पार्ट जो है गाडियों के पार्ट जो है वो यहां पर आपको नजर आ रहे हैं यह कुशन बैग जो है और दूर दूर तक यहां कुछ नहीं है कुछ गर हैं और इन पहाड़ियों से क्यों निशाना बनाया गया और जब तक यहां कोई पहुँच पाता तब तक इस गटना को अंजाम दे दिया गया था सीधे तोर पर आप वीजुल्स में देख सकते हैं यहां और यहां पर भी पाके कि अगर हम बात करें यह ऐसा नहीं है कि पहली बार यहां से इस तरह की एकदम से गटना सुनने को आई मिवात पहले भी सुर्खियों में रहा है यहां की डेमोग्राफी को लेकर के यहां पर जो बदलाव हो रहा है जो पॉपुलेशन का अगर बात की जाए तो उपर रह रहे थे सबसे पहला प्रशनी ओड़ता है आखिरकार किसने उन रोहिंग्याज को यहां पर बसने दिया और क्योंकि उनी रोहिंग्याज में से बहुत से लोग जो है वो इस साजिश में शामिल थे 19-25 साल के बचे यह देखिए आपको यह पठके जो है यहां पर नजर हुए आपको नजर आएंगे और यहां पर हर जेगा जो है वो शीशा बिखरा हुआ है जो गाड़ियें यहां पर टूटी उसका शीशा जो है वो यहां पर बिखरा हुआ है और यहां से कुछी दूरी पर जो है वो मंदिर का स्थान है यहां भी एक गाड़ी थी यह करना आसान है लेकिन जो लोग यहां पर फसे हुए थे आज कहीं न कहीं जब लोगों से हम बात कर रहे हैं तो उनहीं लोगों को उल्टा निशाना बनाया जा रहा है जिन लोगों ने सहा जो बच्चे महिलाएं यहां पर थी जिन पर यह पत्राव किया गया जो यह आगजनी यह आगजनी किन गाडियों पर हुई जो गाडियों दूर दूर से आई थी फरीदाबाद से आई थी पानीपत से आई थी पलवल से आई थी यहां पर मंदिर में दर्शन करने के लिए श्रदालू इन गाडियों में आई थी इन गाडियों को निशाना बनाया गया उन जवाल बियाजिनी को कटगरे में खड़ा कर दिया जा रहा है इन डिजाइनर पत्रकारों की वजा से जो अपनी जान पर खेल रहे थे छे लोग जो उसमें मर गए पुलीस होमगाड के यहां पर अगर बात किये तो होमगाड के सिपाही को जो है अपनी यहां पर जान गवानी पड़ी कौन इसकी जवाब दे ही देगा लेकिन नहीं अभी भी यह सो कॉल्ड जो लोग बैठे हुए हमारे देश के अंदर वो उनको बचाने में लगे हुए जिन्नोंने हिंसा की उल्टा उनको बोल रहा है कि एक वीडियो वाइरल हो गया था वीडियो में कहा गया था कि कुछ लोग इस रैली में शामिल होने आ रहे हैं इसलिए यह हिंसा हुई आप लोगों को किसने अधिकार दिया पत्थर चलाने का आगजनी करने का आज सवाल जो है इसी नू से यहाँ पर उठ करके आप लोगों के बीच में आ रहा है कि समझना होगा कि आखिरकार किसने उ पहले से चीज़ चल रहे थी और अब उसी को देखते हुए हर एक चीज़ को खंगाला जा रहा है यहाँ पर और एक एक आरोपी को यहाँ पर नहीं बख्षना चाहिए नहीं तो इसी प्रकार से इनके होसले ऐसे बुलंद रहेंगे और आगे भी ऐसा ही कुछ जो है वो जम्मू में गटना होती है वहाँ पर भी इनी रोहिंग्यास का इन्वाल्मेंट सामने आता है यहाँ गटना होती है इसमें भी रोहिंग्यास का इन्वाल्मेंट सामने आता है और वो लोग जो इनको आश्रे देने का काम करने आज सवाल उनसे भी यहाँ पर खड़ा हो रह क्योंकि पीछे से जो रास्ता आ रहा है संक्रा रास्ता आ रहा है एक किया गया लोगों को निशाना बनाया गया और कैई सारी गॉड़ियें उनको आके हवाले किया गया लेकिन अगर 3-4,000 लोग उसमें महिलाएं बच्चे कहीं बच पाये तो इसी मंदिर की विज़ा से बच पाए आईए अब आपको ले चलते हैं इस मंदिर में और आपको अंदर से जो है यहाँ पर Ground Zero से पूरी रिपोर्ट जो है दिखाते हैं इस मंदिर की जिस मंदिर से जो है आज तीन चार हजार लोग जो है वो बच पाए यह देखे जो बार-बार कहा गया कि इन पहाडियों से जो है यहाँ पर निशाना बनाया गया था क्योंकि आप देख सकते हैं कि जहाँ पर यह मंदिर है मंदिर से सटा हुआ तीनों कोनों पर पहाडी है और उसके अलावा दूर-दूर तक कोई भी बसती जो है वो यहाँ पर आपको नजर नहीं आएगी और यही जो सुत्रों के हवाले से कहा जा रहा है कि पहाडी एकदम साथ में है जादा दूर नहीं है मंदिर से सटीवी पहाडी है इसलिए जो है वहाँ से निशाना बनाना बहुत आसान उनके लिए हो गया खासतोर पर आगे जहां से शोबायात्रा आ रही थी शोबायात्रा जो मंदिर से 1.5 किलोमिटर दूर थी और गोलिये चलने वाली भी वीडियोस जो है वो सामने आई है कि यहीं उपर से जो है वो गोलिये चला करके जो है उनको निशाना ब अधिकारी है वो यहां पर है मंदिर के गेट पर अगर बात कि जाए वहां पर भी कमांडो जो है वो तैनात है और पूरा इलाका जो है उसको यहां पर तब्दिल कर देखिए अभी लगातार जो है गोर्मेंट ऑफ हर्याना की गाडिये जो है वो यहां पर आ रही है उसके बात करेंगे इस बारे में और किस प्रकार से अगर बात कि जाए तो जो कहा जाता है कि हमारा दार्मिक स्थल है मंदिर जो है वो वहाँ पर लोगों की मनते पूरी होती है लेकिन अगर बात कि जाए उस जिन की 31 जुलाई की तो इस मंदिर की वज़ा से ही 3-4 लोगों की जान बच पाई है सीधे तोर पर आप देख सकते हैं काफी गने पेड जो है गना जंगल वो आपको इन पहाडियों पर नजर आ रहा है अब इनके पीछे से चिप करके कोई गोली चला रहा है और कोई पथर वहां से फैंक रहा है तो कैसे जो है पता लग पाएगा ये बड़ा सवा साथ में ये भी उठा कि कब ये लोग जो है वहां पूंच से वहां जा करके जो है इसको निशाना बनाया गया शोबा यात्रा को यह यहां पर बड़ा सवाल जो है वो उठ रहा है देख सकते हैं आप हर्याना पुलीस की गाड़ियों जो है वो यहां पर लगी हुई है तमा कि यहां पर कौन लोग मुझूद हैं देखिए यहां पर आपको टेंट्स भी जो है वो नजर आएंगे गाड़ियों किलाव अमूलेंस भी जो है वो यहां पर नजर आएगी आपको और थमाम फोर्सिस को जो है वो यहां पर डिप्लाई किया गया है जब से यह घटना और यह जो टेंट्स आपको नज़रा रहे हैं ये उसी दिन के लिए उसी बंदिर के लिए मंदिर में जो शोबयात्रा के लिए लोग आई थे उनके लिए लगाया गया था